कोई आदमी के नहीं था कोई रहे कोई पत्रकार रहे चाहे कोई मुखिया रहे नहीं पार होना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और मैं हूं आपके साथ रश्मि। पुलिस थाना आम जनता के लिए होता है, जहां जनता अपनी शिकायत दर्ज करवाती है, जिसके बाद उस शिकायत का निवारण होता है। लेकिन बिहार में एक ऐसा भी थाना मौजूद है जहां अगर आप शिकायत करना चाहते हैं तो आपको एंट्री ही नहीं दी जाएगी। जी हां, ये थाना बिहार के गया में मौजूद है, जहां पर थाना अध्यक्ष जी इतने ज़्यादा नाराज़ हो गए कि उन्होंने थाने के बाहर एक चौकीदार को खड़ा कर दिया है और उसे कहलवाया है कि किसी की भी एंट्री थाने के अंदर ना होने दे। क्या है यह पूरा मामला, आइए जानते हैं विस्तार से। गया जिले के अतरी थाना में आम लोगों की एंट्री बैन कर दी गई है। इतना ही नहीं, रिपोर्टर भी खबरों के लिए अंदर नहीं जा सकते हैं। थाने के मेन गेट पर ही चौकीदार की तैनाती कर दी गई है। गेट पर तैनात चौकीदार आम हो या फिर कोई पत्रकार अंदर नहीं जाने दे रहे हैं। पूछने पर कहता है कि बड़ा बाबू का आदेश है। मंगलवार की शाम कुछ पत्रकार थाने गए थे, लेकिन उन्हें परिसर के अंदर जाने नहीं दिया गया, उन्हें रोक दिया गया। आप पहले सुनिए कि चौकीदार क्या कुछ कह रहे हैं कि किसका फरमान निकाला गया है कि थाने में किसी की भी एंट्री नहीं होगी। वहीं इस मामले में नीमचक बथानी के डीएसपी विनय कुमार शर्मा ने बताया कि अगर ऐसा है तो जांच की जाएगी, जिसके बाद ठोस कार्रवाई की जाएगी। थाने में किसी के प्रवेश पर रोक नहीं लगाई जा सकती है। थाने पर पहला और अंतिम अधिकार जनता का है, न कि किसी विशेष अधिकारी का। असल में अतरी के थानेदार प्रशांत कुमार भ्रष्टाचार के खिलाफ खबर छापने से गुस्सा गए थे। गुस्सा कर उन्होंने मीडिया कर्मियों समेत जनता के प्रवेश पर रोक ही लगा दी। अतरी थाना इलाके में बालू का अवैध खनन जोरों पर है। थाने से सटे पैमर नदी के टिकर, सोइया समेत अन्य बालू घाटों से बालू का उठाव बदसूतर किया जा रहा है। स्थानीय पत्रकारों ने इस मामले को छापा था। इतना ही नहीं, कई कांडों में फरार आरोपियों के खुलेआम घूमने अतरी थाना इलाके में शराब निर्माण जोरों से चल रही थी, जिसके खबरें भी मीडिया में खूब आई थी।
व्यक्ति के नाम का कर भाड़ा वो दिन कोई भी नहीं गेट से पार किसी को नहीं होना देना।
और थाना अध्यक्ष जी इसी बात से नाराज हो गए कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जो है वो मीडिया कर्मियों ने दिखा दी और वो इस कदर नाराज हो गए कि उन्होंने थाने के बाहर चौकीदार ही खड़ा कर दिया। वहीं आपको बताते चले कि पिछले तीन साल से वो एक ही थाने में है, उनका तबादला नहीं हुआ है। उनके पहुंच इतने ऊपर तक है कि किसी की हिम्मत ही नहीं हुई कि उनका तबादला कर सके। भ्रष्टाचार में किस कदर वो लिप्त है, आप खुद ही सोच लीजिए कि तीन साल से वो एक ही थाने में है, लेकिन उनका तबादला किसी की भी करने की हिम्मत ही नहीं हुई। बिहार में भ्रष्टाचार किस कदर फैल चुका है कि एक थानेदार की इतनी ज़्यादा हिम्मत बढ़ गई कि नाराज़ होकर उसने किसी की भी एंट्री ही थाने में बंद कर दी है। अब ये देखना होगा कि इस पर क्या कार्रवाई की जाती है प्रशासन की तरफ से। आगे इस तरह की खबर के लिए बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।